भारत ने एक बार फिर गलत कदम उठाकर अपने ही पाँव पर कुल्हाड़ी दे मारी है। Indian Telecom ministry ने B S N L M M T N L और दीगर चाइनीज़ निजी कंपनियों को और तमाम चीनी सौदों और इक्विपमेंट्स पर पाबंदी आयद करने का हुक्म दिया है। मज़ीद वीडियोज़ के लिए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ दिए गए घंटी के बटन को भी दबा दें। दोस्तों, भारत का इस एक्शन से चाइना इंडिया के माबेन ट्रेड वार को जन्म देगा, जिससे कशीदगी और बढ़ जाएगी। अमेरिका सुपर पावर ही चाइना से ट्रेड वार करके चाइना का कुछ ना बिगाड़ सका, तो इंडिया तो चाइना के सामने कुछ भी नहीं। शायद प्राइम मिनिस्टर मोदी को मालूम नहीं कि उसने किस कदर गलत कदम उठाया है, जो इंडिया खुद की मईशत को तितर बितर कर देगा। दोस्तों, फोर जी के हवाले से भी भारत का कहना था कि फोर जी में चाइना किसी किस्म की भी शमूलियत नहीं होगी और ना ही किसी भी तरह चाइना को भारत में काम करने दिया जाएगा। चाइना के साथ कंपनियों से इक्विपमेंट्स, टेलीकॉम पिछले तमाम टेंडर्स को मनसूख कर दिया जाएगा। निजी मोबाइल सर्विस फराहम करने वालों को भी मौजूदा चीनी साजो सामान और नई खरीदारी पर भी पाबंदी आयद करने की हिदायत की है। इसके जवाब में अब चाइना जो जवाब देगा उसके नतीजे में इंडिया होश आवाज़ खो बैठेगा, क्योंकि चाइना से ट्रेड वार का मतलब भारत की मौत। टेलीकॉम इंडस्ट्री के अलावा कन्फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया ने भी चीनी साजो सामान के बायकॉट का मुतालबा किया है, जिसमें 450 चीनी अशिया शामिल हैं। दोस्तों, इसके अलावा Delhi Meerut regional rapid transit system मंसूबे के ज़ेर ज़मीन तामीर के लिए चीन की Shanghai tunnel engineering company limited की तरफ से लगाई जाने वाली सबसे कम बोली को भी मनसूख कर दिया गया है। इससे पहले ये इकदाम अमेरिका चाइना के खिलाफ ले चुका है, जब हवावे को अमेरिका में बैन किया जा रहा था। लेकिन आपने देखा होगा कि किस तरह चाइना ने अपने आप को मनवाया और अमेरिका को सबक सिखाया। अब भारत वही हरकतें कर रहा है। भारत तकरीबन 70 परसेंट अपनी चीज़ें चाइना से इंपोर्ट करवाता है। अगर चाइना ने भारत पर बैन लगा दिया तो इंडिया मुनासिब कीमतों में फिर वो चीज़ें कहाँ से ख़रीदेगा? ओप्पो, हवावे, वीवो और कई चाइनीज़ कंपनियों का पैसा भारत में लगा हुआ है। क्या चाइना इतनी आसानी से अपना नुकसान करवा लेगा? इसका जवाब बहुत जल्द इंडिया को मिल जाएगा। अब इंडिया टेलीकॉम सर्विस चाइना के बजाय किसी और मुल्क की तरफ देखेगा, यकीनन अमेरिका या यूरोप, लेकिन जो कॉस्ट डिफरेंस आएगा चाइना के मुकाबले में भारत को लग पता जाएगा। प्राइम मिनिस्टर मोदी की जोशीली तकरीर के बाद लोग चाइनीज़ प्रोडक्ट्स का एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन इससे पता लग जाएगा कि उन्हें मुनासिब कीमत में प्रोडक्ट्स नहीं मिलेंगी और सारा चाइनीज़ स्टॉक जो कारोबारी तबके के पास पड़ा है भारत में, उन्हें नुकसान का जल्द अंदाज़ा हो जाएगा। हकीकतन चाइना इस मसले को हैंडल कर लेगा, लेकिन खुद इंडिया के लिए यह मसला बन जाएगा, क्योंकि चाइना में इंडियन प्रोडक्ट्स को भी बैन कर दिया जाएगा, फिर उनकी लोकल इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। दोस्तों, ये बात वाज़ेह है कि इंडिया को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा इस सूरत हाल के बाद। दोनों ममालिक की आबादी तकरीबन बराबर है, लेकिन इंडिया में गुर्बत ज़्यादा है। उनमें चाइना की निस्बत कैपेसिटी बहुत कम है। आने वाले दिनों में कशीदगी बढ़ती हुई नज़र आएगी। चाइना मज़ीद इंडिया के इलाकों पर कब्जा करेगा। चाइना इंडिया को वो सबक सिखाएगा कि दूसरे ममालिक उससे सबक सीखें और कोई मुल्क फिर इस तरह चाइना के खिलाफ ना खड़ा हो। मोदी की बुध के रोज़ इश्तिआल अंगेज़ तकरीर यकीनन भारत की मईशत को खोखला कर देगी।